Welcome to our channel Maitreya Academy. Previous video में हमने फ्लोरोसेंट माइक्रोस्कोपी और फेस कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी पढ़ा था। आज के वीडियो में हम कन्फोकल माइक्रोस्कोपी डिस्कस करेंगे। Confocal microscopy is an advanced microscopy technique which uses a pinhole to eliminate out of focus light. The discrete optical sections can be collected after eliminating out of focus light above and below the plane. अब इस पॉइंट को हम और ज़्यादा डिस्कस अच्छे से कर सकेंगे with the help of this example जो आपको डायग्राम गिवन है। जस्ट अ सेकेंड में इसको थोड़ा जूम आउट कर हाँ। आप अपने डायग्राम में अगर यहाँ पर आपको दिख रहा है तो यह एक डिटेक्टर लोकेट है। देन वी हैव यह ये डिटेक्टर है। Then we have this pin hole cam अभी जो इन्होंने फिन पिन होल के बारे में बात करी थी, जो ऊपर हमने पैराग्राफ पढ़ा था, उसमें इस पिन होल के बारे में ही डिस्कशन किया गया है। पिन होल डिटेक्टर ये लेज़र है और इसके बाद यहाँ पर एक एक्साइटेशन अपर्चर प्रेजेंट है, dichroic mirror, objective lens, specimen and this excitation lights. अब मैं इसको एक ओवरव्यू दे देती हूँ कि इसमें बेसिकली हम पढ़ने क्या वाले हैं। हमारा स्पेसिमेन है, हमारे पास यहाँ पर सैंपल है। इस सैंपल में हमने जिस एरिया को हमने फोकस करना है, हमारे पास सपोज़ ये सैंपल है और हम ए एरिया और बी एरिया है, तो ए एरिया को हम फोकस करना चाहते हैं, ए एरिया को हम विजुअलाइज करना चाहते हैं, तो इस ए एरिया में हम फ्लोरोक्रोम यूज़ करेंगे, फ्लोर फ्लोरेसेंट टैग्स यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारा यहाँ पर फ्लोरोक्रोम प्रेजेंट होगा। जैसे ये लेज़र है, लेज़र से लाइट इमिट करते हुए ये डाइक्रोइक मिरर से रिफ्लेक्ट होगे, यहाँ ऑब्जेक्टिव लेंस के थ्रू पास होकर इस सैंपल पर स्ट्राइक करेगी। जैसे ये लाइट रेज इस सैंपल पर स्ट्राइक करेगी, फ्लोरोसेंट टैग का एक स्पेशलिटी होता है कि वो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट को कैच करती है और दूसरे वेवलेंथ की लाइट को एमिट करती है। तो जैसे ही इसने यहाँ मान के चलो येलो कलर की वेवलेंथ की लाइट है, उसको यहाँ पे इसने कैप्चर किया, तो इसके बाद ये ये रेड कलर ऑरेंज कलर की लाइट को ये एमिट करेगी। यहाँ पर आपको डायग्राम में दो डिफरेंट कलर से इसलिए ही यहाँ पे शो किया गया है। ब्लू कलर की लाइट स्ट्राइक करेगी सैंपल पे, सैंपल में जो फ्लोरोसेंट टैग प्रेजेंट है, फ्लोरोक्रोम प्रेजेंट है, वो लाइट को एक्साइट करेगी। एक्साइट करने के बाद ये आपको यहाँ पर रेड कलर में, पिंक कलर में लाइट रेज यहाँ से सैंपल से रिफ्लेक्ट बैक होती हुई दिखाई दे रही है। अब यहाँ पर जब ये सैंपल से रिफ्लेक्ट बैक हो रही है तो यहाँ पर दो टाइप की लाइट है, लाइट रेज है, एक है इन फोकस और दूसरी है आउट ऑफ फोकस। तो ये जो एमिशन पिन होल है इसका काम है सिर्फ और सिर्फ इन फोकस लाइट को ही डिटेक्टर के पास पहुंचाना, आउट ऑफ फोकस लाइट को ये एलिमिनेट कर देती है। यहाँ पर एक और मिरर, यहाँ पर एक और एलिमेंट है, ये डाइक्रोइक मिरर। इस मिरर का काम क्या होता है, ये मिरर एक पर्टिकुलर टाइप की वेवलेंथ को ही अलाउ करेगी यहाँ से पास आउट होने के लिए, बाकी जितनी भी यहाँ से वेवलेंथ होगी उसको रिफ्लेक्ट बैक कर देगी। ये एक पर्टिकुलर लेंथ की, ये कह लो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट को ही यहाँ सैंपल पे पहुँचाने में हेल्प करेगी, बाकी किसी भी, अ, अदर टाइप की, अ, जो वेवलेंथ है उसको वो अलाउ नहीं करेगी। तो अब पैराग्राफ में देख लेते हैं कि आपको यहाँ पर क्या और डिटेलिंग गिवन है। हम्म। जैसे मैंने आपको बताया, इसी को इन्होंने इलेबोरेटेड फॉर्म में बताया है। यहाँ पे pin hole is use to eliminate out of focus light. मैंने अभी आपको बताया वो जो पिन होल है वो सिर्फ और सिर्फ इन फोकस को ही डिटेक्टर पे आने देगी, बाकी सब आउट ऑफ फोकस लाइट को एलिमिनेट कर देगी। Eliminate out of focus light above and below the plane. High power lasers are use to illuminate the sample. जो लेफ्ट हैंड साइड में हमने लेज़र देखा था उसके बारे में बात हो रही है और वो सैंपल को एलिमिनेट करने में हेल्प करेगी। और यहाँ पर अल्टीमेटली हमारे पास डिज़ायर्ड फोकल प्लेन की लाइट हम यहाँ से कलेक्ट करेंगे। सिर्फ और सिर्फ डिज़ायर्ड फोकल प्लेन की लाइट ही डिटेक्टर में एंटर करेगी। अब यहाँ पर जो हम यूज़ करने वाले हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया, यहाँ पर भी वही नेम गिवन है फ्लोरोफोर्स, और हम इसको फ्लोरोसेंट केमिकल भी बोलते हैं। इसका यहाँ पर इन्होंने एक कैरेक्टरिस्टिक दे रखा है, जैसे जो मैंने अभी आपको, अ, ब्रीफ किया था, re emit light. The fluorescent chemical compounds they can re emit light upon excitation. That fluorescent chemical, uh, they are going to use in the sample. अब यहाँ पर laser light gets focused on a, uh, defined spot at a specific depth located within the sample. Fluorescent light gets emitted exactly at that a point. वही सैंपल में हमने जिस, अ, जैसे हमने ए और बी कहा था, जिस पॉइंट को हमने देखना है उस पॉइंट को हम फ्लोरोसेंट टैग से टैग कर देंगे, लेबल कर देंगे, और उसी पर्टिकुलर पॉइंट पर वो फ्लोरोसेंट लाइट वहाँ से एमिट होगी। जैसे ही वो लेज़र लाइट उस फ्लोरोसेंट क्रोम को एक्साइट करेगा तो वहीं से वो वेवलेंथ एमिट होगी। इन फोकस लाइट को ही आपका पिन होल अलाउ करेगा और आउट ऑफ फोकस लाइट को वो पिन होल एलिमिनेट कर देगा। तो इस तरीके से हम डिफरेंट डिफरेंट डेप्थ का, मतलब सैंपल जो है, सैंपल में डिफरेंट डिफरेंट डेप्थ होते हैं, उसको हम विजुअलाइज कर सकते हैं with the help of this type of microscopy. और ये सूटेबल है दोनों आपका लाइव सेल के लिए भी एज वेल एज आपका फिक्स्ड सेल्स के लिए भी, यानी कि नॉन वायबल सेल के लिए भी। अब हमारे पास जो नेक्स्ट माइक्रोस्कोपी है वो है प्लोरा पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी। अब पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी आपके कन्फोकल माइक्रोस्कोपी से किस तरीके से डिफरेंट है उसको हम यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी हमारे कन्फोकल माइक्रोस्कोपी से किस तरीके से डिफरेंट है, अब हम वो टॉपिक यहाँ पर डिस्कस करते हैं। पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी में एक जो इम्पॉर्टेंट यहाँ पर एलिमेंट होगा वो होगा पोलराइजिंग फ़िल्टर, जिसको हम पोलराइज़र भी बोलते हैं। आपको याद होगा पहले आपका फिजिक्स में प्रीवियस क्लास में हमारे पास पोलराइज़र होता था। हम उस पोलराइज़र के हेल्प से क्या करते थे, हम एक सिंगल प्लेन पे लाइट रेज ऑब्टेन कर सकते थे। मान के चलो ये हमारे लाइट रेज है जो आपके दो डिफरेंट प्लेन में है। इसके बाद अगर हम यहाँ पर एक पोलराइज़र लगाएंगे जिसका प्लेन ये इस तरीके का है, तो जब ये लाइट रेज इस पोलराइज़र से पास थ्रू होगी तो इसके बाद जितनी भी लाइट रेज होंगी वो सिंगल प्लेन में होंगी इस तरीके की। तो जो लाइट रेज होंगी ये हमारी होंगी पोलराइज्ड लाइट रेज। तो यहाँ पर इसी प्रिंसिपल को हम यूज़ करने वाले हैं पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी में। अब हम आगे डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पर आपको गिवन क्या क्या है। यहाँ पर यही चीज़ मेंशन है, the linearly polarized light whose wave travels in single plane passes through the object. It either remains unaffected or splits into two beams with different polarizations. अब ये जो पोलराइज्ड लाइट है इसका काम क्या है, ये एक्चुअली कंट्रास्ट जो हमारे को मिलेगा, बेसिकली इस माइक्रोस्कोपी में हमने स्टार्टिंग से कंट्रास्ट के बारे में ही बात करी है। जो सबसे अच्छा कंट्रास्ट देगा उस, उस वो टेक्निक और वो माइक्रोस्कोपी उतनी ही अच्छी मानी जाती है। तो ये जो पोलराइजेशन हो रहा है यहाँ पर, जो पोलराइज्ड लाइट यूज़ हो रही है वो बेसिकली कंट्रास्ट को इम्प्रूव करेगी। और ये पोलराइज़र इज़ ए डिवाइस, यहाँ पर आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है, यहाँ पर वही चीज़ डेफिनेशन में गिवन है। Polarizer is a device that transmits polarized light through the specimen. और एनालाइजर क्या होगा, it is a device placed above the objective. और ये जो कहाँ फिट होता है, ये बेसिकली फिट होता है to the eye piece and it blocks the polarization of light. The analyzer is rotated to get maximum contrast in the image and a difference in the refractive index between the planes is determined. अब हम यहाँ पर डिस्कस कर, यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी। अब यहाँ पर हमारे को यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस के बारे में भी थोड़ा डिस्कस करना पड़ेगा, क्योंकि बेसिकली हम देखते हैं अगर सेल ऑर्गेनेलीज में तो उनका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो डिफरेंट ही होता है। वो एक तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वो होगा नहीं, सेल ऑर्गेनेलीज है, सेल है उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनीज है, तो ऑब्वियसली उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी डिफरेंट होगा।
तो इसलिए यहाँ पर हमने पोलराइजेशन में इन सब चीज़ों को देखने में हमारे को हेल्प मिलती है। वो वो सैंपल या वो स्पेसिमेन जिसका more than one refractive index हो। तो पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी हमारे को वो उस टाइप के सैंपल्स को विजुअलाइज करने में हेल्प करता है। अब इस टाइप के सैंपल को हम क्या बोलते हैं? इस टाइप के सैंपल को हम बोलते हैं birefringent structures. Birefringent structures वही होता है जिसके पास डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते हैं। तो इन डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले स्ट्रक्चर्स को, सैंपल्स को हम पोलराइजेशन माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पर कुछ और सैंपल्स जैसे कि क्रिस्टलिन सब्सटेंस हो गया, जियोलॉजिक सैंपल्स हो गए, फाइब्रस मटेरियल हो गया, सच एज माइटोटिक स्पिंडल, जो हमारा सेल डिवीजन में बेसिकली माइटोटिक स्पिंडल आप देखते हैं। जब सेल आपका डिवाइड करता है तो क्रोमोसोम्स जब डिवीजन होती है तो क्रोमोसोम डिवीजन के टाइम में जो माइटोटिक स्पिंडल बनता है वो, मसल फाइबर, इन सबको हम इस माइक्रोस्कोप के हेल्प से इजीली विजुअलाइज कर सकते हैं। अब मैंने आपके लिए कुछ इमेजेस यहाँ से डाउनलोड करी है आपका विकीपीडिया से, तो आप इस इमेजेस के थ्रू और ज़्यादा डिटेल में इसके बारे में जान सकते हैं। तो हम इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आपके सामने ये एक इमेज है। इस इमेज में आपको यहाँ अगर आप देख सकते हैं तो हमने यहाँ से यहाँ से हमने लाइट रेज एमिट करी है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी आपका पोलराइज़र नहीं है। यहाँ पर फ़िलहाल ना पोलराइज़र है ना कोई सैंपल है, इसलिए लाइट बिल्कुल सीधा ऊपर से नीचे आपका डिटेक्टर पर आ रही है और स्क्रीन में बिल्कुल आपका क्लियर कुछ नहीं दिख रहा क्योंकि हमारे पास कोई सैंपल नहीं है यहाँ पर। अगर आप राइट हैंड साइड में देखेंगे तो यहाँ पर ये जो लाइट रेज हैं, ये लाइट रेज हैं, मैंने यहाँ पर पोलराइज़र की हेल्प से, यहाँ पोलराइज़र की हेल्प से एक सिंगल ओरिएंटेशन की वेवलेंथ को ऑब्टेन किया है, लाइट रेज को ऑब्टेन किया है। यही पोलराइज़र आपको एक सिंगल ओरिएंटेशन का लाइट रे दे रहा है। नेक्स्ट इमेज में अगर हम देखें, यहाँ पर हमने, अगर यहाँ पर मैंने इसका ओरिएंटेशन चेंज कर दिया, अगर मैं इसका ओरिएंटेशन चेंज कर दूँ, यहाँ ये आपको लाइट रेज मिल रही है, लाइट रेज मिल रही है। इसके बाद अगर मैं इसका ओरिएंटेशन चेंज कर दूँ, इस लाइट रेज को यहाँ ऑब्टेन करने के बाद, यह देखिए आप, एक बार ये है पोलराइज़र और ये है दूसरा पोलराइज़र। यहाँ हमने इसका ओरिएंटेशन अगर मैं दूसरे कलर से कर देती हूँ। अगर इसका ओरिएंटेशन इस तरीके का है, ये इसके परपेंडिकुलर इस तरीके का ओरिएंटेशन है, तो इस वजह से ये जो लाइट रेज हैं, ये जो लाइट रेज है ये इस तरीके से यहाँ से जा रही हैं। अगर मैं इसके पैरेलल ही यहाँ पर, इसके पैरेलल मैं थोड़ा डिफरेंट कलर करनी, हाँ इसके पैरेलल अगर ये इस तरीके से है तो नीचे वाला अगर पोलराइज़र भी मैं इस तरीके से रखती तो ये लाइट रेज यहाँ से इजीली ट्रांसमिट हो जाती, पास हो जाती। बट क्योंकि मैंने यहाँ पर इसका ओरिएंटेशन, यहाँ इसका ओरिएंटेशन इसके कंपैरेटिवली डिफरेंट रखा है, तो इस वजह से यहाँ से आगे ये लाइट पास नहीं हो रही है। अब जो यह सेकंड इमेज है, यहाँ मैंने इसका दो डिफरेंट पोलराइज़र शो करने की कोशिश करी है। अब नेक्स्ट डायग्राम में हम देखेंगे कि यह आपका ये जो स्पेसिमेन है, अगर मैं स्पेसिमेन यहाँ पर लेकर आऊँ तब क्या होने वाला है। इनिशियली क्या था, लाइट रेज यहाँ से इस पोलराइज़र से पास हो रही थी, इसके बाद यहाँ पर ये पास नहीं हो रही थी क्योंकि इन दोनों का ओरिएंटेशन डिफरेंट है। लाइट रेज यहाँ से जा रही थी बट आगे ये पास नहीं हो रही थी बिकॉज ओरिएंटेशन डिफरेंट है। बट अब मैं यहाँ पर जैसे ये सैंपल लेकर आई हूँ, यहाँ पर मैंने जैसे यहाँ पर इस सैंपल को प्लेस किया, इसके बाद ये लाइट रेज यहाँ से, यहाँ से यहाँ से पास होने के बाद और इस सैंपल ने इन लाइट रेज को यहाँ से रिफ्लेक्ट किया, तो इसके बाद आप देख रहे हैं कि ये लाइट रेज अब इस सेकंड पोलराइज़र से इजीली पास हो रही है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर जो हमारे पास स्पेसिमेन है, यहाँ पर जो हमारा सैंपल है, इसने इस लेज़र बीम का ओरिएंटेशन जो कि हमारे पास सिंगल ओरिएंटेड या सिंगल प्लेन की लाइट रेज थी, उसको यहाँ पर इसने रिफ्लेक्ट किया है। और यहाँ पर हमारे पास अब इन लाइट रेज को, जैसे हमने ऊपर पैराग्राफ में भी पढ़ा था, specimen will split the light, single light into two और मोर प्लेन। तो यहाँ पर इस सैंपल ने इस सिंगल ओरिएंटेड लाइट रेज को दो डिफरेंट ओरिएंटेशन में स्प्लिट कर दिया है। यहाँ दो डिफरेंट ओरिएंटेशन में स्प्लिट होने के बाद अब ये लाइट रेज जो स्प्लिट है इस पोलराइजर से इजीली पास हो रही है और ये लाइट रेज फिर फर्दर आपका इजीली डिटेक्टर जो है उसको डिटेक्ट कर लेता है। और जैसे यहाँ पे डिटेक्शन होगा तो हमारे पास यह इमेज सैंपल की मिल जाएगी। अब अगर हम इसका ओरिएंटेशन, सैंपल का ओरिएंटेशन हमने इनिशियली ऐसे रखा है, अगर आप देख रहे हो ध्यान से तो छोटे वाला ये ऐसे और ये बड़ा वाला बल्ज सा पार्ट ऐसा है। अगर मैं इस सैंपल का ओरिएंटेशन चेंज कर दूं तो क्या होगा, इस सैंपल का ओरिएंटेशन अगर मैं चेंज कर रही हूँ तो चेंज करने के बाद हमारे पास अगेन यहाँ पर लाइट रेज स्प्लिट हो रही है, तो यहाँ पर हमें अगेन यहाँ कुछ इमेज मिल नहीं रही है। तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि हाँ अब ये सैंपल का ओरिएंटेशन डिफरेंट है, तो अब मुझे यहाँ पर इसका डिफरेंट टाइप का पोलराइज़र लगाना पड़ सकता है। तो बेसिकली यहाँ पर हमें यहाँ मॉलिक्यूल का ऑर्डर मिलने वाला है कि अगर मैंने उसका ओरिएंटेशन ऐसे रखा तो मुझे उस स्पेसिमेन में ये इमेज मिल रही है। इसके बाद अगर मैं इसका ओरिएंटेशन, सैंपल का ओरिएंटेशन या फिर मॉलिक्यूल का ओरिएंटेशन थोड़ा डिफर कर दूँ तो फिर वहाँ पे मुझे इमेज नहीं मिल रही है। तो फिर मुझे यहाँ से इसका ओरिएंटेशन पता चल जाएगा, मुझे यहाँ पर इसका ऑर्डर भी मिल जाएगा। तो यहाँ अगर हम इतना डिटेल में ना जाके हम सिर्फ और सिर्फ इतना समझें कि जो सैंपल है, सैंपल ने लाइट को स्प्लिट कर देना है और स्प्लिट करने के बाद हमारे पास यहाँ पर स्क्रीन पर जो डिटेक्टर है, डिटेक्टर ने स्क्रीन पर ये इमेज दे देनी है और यहाँ से हमको ये किस टाइप का सैंपल पढ़ने में हेल्प मिलती है, बाय रेफ्रिजरेंट टाइप के स्ट्रक्चर्स को स्टडी करने में हेल्प मिलती है। तो ये हमारा पोलराइजेशन माइक्रोस्कोपी था। आई होप आपको ये जो डायग्राम्स हैं, डायग्राम से काफ़ी हेल्प मिलेगी। मैंने ये डायग्राम विकीपीडिया से, वहाँ से मैंने यहाँ पर पेस्ट किया है, वहाँ से मैंने ये इमेजेस लिए हैं। आपको आई होप आपको ये काफ़ी हेल्प करेगा, क्योंकि इस बुक में एक्चुअल में कोई डायग्राम नहीं था तो वो समझने में आपको मे बी थोड़ा डिफ़िकल्टी आएगा, तो इसलिए मुझे ये इमेजेस काफ़ी अच्छे लगे तो मैंने यहाँ पर यह थोड़ी इमेजेस यूज़ कर ली हैं। इसके बाद ये असाइनमेंट के कुछ आपके क्वेश्चंस हैं। इन क्वेश्चंस को अगर आप चाहते हैं कि मैं डिस्कस करूं तो मैं डिस्कस कर दूंगी, मुझे आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बता दीजिएगा तो हम ये डिस्कस कर लेंगे। अदरवाइज़ इसके आंसर चैप्टर के एंड में भी गिवन होते हैं। सो, आज आज हम इन दो माइक्रोस्कोपी को यहाँ पर कंक्लूड करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी पढ़ेंगे। ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है तो इसको हम हमको एक पूरा लेक्चर लगेगा। इसके कंपोनेंट्स क्या है, कैसा इसका वर्किंग है, कैसे सैंपल प्रिपरेशन होता है। इसके अंदर ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी के अंदर ही हमारे पास स्टेम और स्टेम होता है, ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी। इसके बाद हम इसके अंदर इसका सैंपल प्रिपरेशन पढ़ेंगे और ये माइक्रोटॉन क्या होता है, कैसे सैंपल प्रिपरेशन होता है, इसके बाद सेम क्या होता है, स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो वो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के टू।
आई होप आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा channel Maitreya academy success. Thank you so much for your time.